हेलो माय डियर फ्रेंड्स, आपने स्पाइडरमैन मूवी का वो डायलॉग सुना होगा जिसमें पीटर पार्कर के अंकल उसको बोलते हैं कि with great powers comes great responsibility. यानी अगर आपके पास ग्रेट पावर्स हैं, आपके पास खूब सारी शक्तियाँ हैं, तो उन शक्तियों के साथ, उन पावर्स के साथ आपके पास ग्रेट Responsibility भी आती है। But the subtle art of not giving a fuck के ऑथर मार्क मैनसन कहते हैं, वैसे बता दूँ the subtle art of not giving a fuck एक किताब का नाम है, एक बुक का नाम है, और आई थिंक हर एक 20 से 25 साल के लड़कों को वो किताब पढ़नी चाहिए, ज़रूर पढ़नी चाहिए। वो बुक एक मस्ट रीड बुक है। तो मार्क मैनसन कहते हैं कि with great responsibilities comes great power, यानी स्पाइडरमैन मूवी के डायलॉग का उल्टा बताते हैं वो कि अगर आपके पास ग्रेट रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, अगर आप एक ज़िम्मेदार इंसान हो, तो आपके पास ग्रेट पावर्स आएंगी, खूब सारी शक्तियाँ आएंगी, लेकिन आपको जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी। द टर्म इज़ कि आपको रिस्पॉन्सिबल होना पड़ेगा। You know, हम में से बहुत सारे लोग, मोस्ट ऑफ द पीपल, अपनी life को बदलना चाहते हैं, अपनी ज़िंदगी को बदलना चाहते हैं। एंड यू नो व्हाट, मैं भी एक वक्त पर आप लोगों की तरह था और मैं भी अपनी life को change करना चाहता था, बदलना चाहता था, लेकिन मेरे पास इनफ motivation नहीं था और मुझे ऐसा लगता था कि मैं कैसे change करूँगा। बिल्कुल ही पावरलेस फील कर रहा था। ऐसा लग रहा था कि पावर ही नहीं है मेरे अंदर और मैं कैसे कर पाऊँगा ये, अपने मन से, अपने दिमाग से कैसे जीत पाऊँगा। क्योंकि ये डिस्ट्रैक्शन से भरी इस दुनिया में हमारा दिमाग बहुत ही ज़्यादा स्टिमुलस हो चुका है और मेरा भी दिमाग स्टिमुलस हो चुका था। और एनी टाइम, एनी टाइम उसे कुछ मज़ा चाहिए, उसे कुछ अच्छा चाहिए ताकि उसे अच्छा लगे। और अगर आपने गलती से इसे कोई भी कुछ हार्डवर्क दे दिया, कुछ काम करने को दे दिया, कुछ ऐसा चीज़ दे दिया जिससे दिमाग को लगे कि ये क्या है यार, कितना बोरिंग काम है, ये क्या है, ये क्यों मुझे दिया जा रहा है, तो कहीं ना कहीं सॉर्ट ऑफ आपको वो कंट्रोल करने लगता है। उसी तरह से मेरा दिमाग मुझे कंट्रोल कर रहा था। बट यू नो व्हाट, पिछले आई थिंक तीन मंथ से मुझे लगता है कि मैंने अपना वो कंट्रोल अपने ऊपर ले लिया है। अपना कंट्रोल मुझे लगता है कि मेरे हाथ में है। इससे पहले जैसे मैंने आपको बताया कि बिल्कुल ही पावरलेस फील कर रहा था और मुझे पता था कि मुझे है क्या-क्या काम करना है, क्या-क्या करना है, और मैं अपना टू डू लिस्ट भी तैयार रखता था, मतलब एवरीथिंग, लेकिन नहीं हो पाता था। अगर टू डू लिस्ट में मैंने अगर एक चीज़ भी कर लिया तो मुझे लगता था कि वाओ, मैंने कर लिया, माय डे इज़ सॉर्टेड। लेकिन अब मुझे लगता है मेरी लाइफ एक अलग डायरेक्शन में है और मैं एक अलग डायरेक्शन में भाग रहा हूँ, अलग ज़िंदगी की तरफ जा रहा हूँ, अलग लाइफ की तरफ जा रहा हूँ। और जो लाइफ मैं जीना चाहता था, जो लाइफ, जो चीज़ मैं करना चाहता था, वो चीज़ धीरे धीरे कर रहा हूँ और उस पटरी पे मेरी लाइफ आ चुकी है जहाँ पे मैं लाना चाह रहा था। और ये सब हुआ इसी वजह से कि मैं ने Responsibility ली कि मुझे ही अपनी लाइफ बदलनी है। Nobody is coming to save you. ये डायलॉग, ये कोट मैंने बहुत सारी बार सुन के रखा था, लेकिन एक्शन इस कोट पे बिल्कुल भी नहीं लिया जा रहा था, नथिंग। लेकिन जब आप ये डिसाइड कर लेते हो, एक Commitment कर लेते हो कि नहीं अब मुझे करना है, और ये डिसीजन, ये Commitment कब आता है? जब आपके पास कोई और रास्ता नहीं बचता, आपके पास आपको ऐसा लगता है कि अब मुझे बचाने वाला सच में कोई नहीं है, मुझे हर तरफ से ताने मिल रहे हैं और मेरी लाइफ एक लगभग वेस्टेज पे जा रही है, तब आपको लगता है कि नहीं अब तो चेंज होना ही होगा, अब तो कुछ करना पड़ेगा। और you know what, जब आपकी जेब खाली होती है, जब आपके हाथ में पैसे नहीं होती, तो उस वक्त एक्चुअल में आता है रियल motivation. जब आप अपने घर वालों को देखते हो, अपने बाप को देखते हो, अपनी माँ को देखते हो, और जब उन लोगों को देखते हो तब आता है असली जोश, असली जुनून तब आता है कि नहीं मैं तो ठीक हूँ, लेकिन मेरे माँ बाप ने मेरे लिए इतनी कुर्बानियाँ दी, इतनी बलिदान दिया, मुझे उन लोगों को ऐसा नहीं देखना यार, मुझे नहीं चाहिए ऐसी लाइफ और मुझे कुछ करना है इसके लिए और मैं करूँगा। जब आप ये सब देखते हो तब आता है असली motivation. और आपको लगता है कि मैं कोई वीडियो देख करके, कोई गाथा सुन करके या फिर कोई ऑडियो सुन करके मुझे लगता है कि मैं अंदर से मोटिवेटेड हो जाऊंगा, कतई नहीं, आप हो ही नहीं सकते अगर आपके अंदर से नहीं आ रहा है। हाँ, वो वीडियोस भी हेल्पफुल होते हैं, वो ऑडियोज़ भी हेल्पफुल होते हैं। कब? जब आप अपने रास्ते पर चल रहे होते हो और आपको लगता है कि जब आप खूब काम कर रहे होते हो, खूब चल रहे होते हो और आपको काम करने में, स्टार्ट करने में दिक्कत नहीं होती, और उस वक्त आपको लगता है कि यार मैं थक गया हूँ, मुझे थोड़ा सा आराम करना चाहिए, मुझे थोड़ा सा कुछ दिन का ब्रेक चाहिए, मुझे ये लाइफ नहीं चाहिए, उस वक्त आप ये देखोगे तो आपके साथ काम आ सकता है। लेकिन स्टार्टिंग में जब आप स्टार्ट कर रहे हो तब आपको अपने अंदर से लाना पड़ेगा वो आग, वो जुनून, वो जज्बा अपने अंदर से लाना पड़ेगा, वो डिज़ायर। आपको कोई परोस के नहीं दे सकता और आपको अपनी लाइफ की Responsibility लेनी पड़ेगी बॉस। कोई नहीं ले सकता आपकी लाइफ की Responsibility, क्योंकि ये दुनिया मतलबी है। आप के लाखों दोस्त हो सकते हैं, आपके बहुत सारे शुभचिंतक हो सकते हैं, लेकिन आज से पाँच साल बाद जब आप मिलोगे, आज से दस साल बाद जब आपको देखेंगे वो, तो कहीं ना कहीं आपके स्टेटस को चेक करेंगे, आपके बैंक बैलेंस में आपका बैंक बैलेंस कितना है वो चेक करेंगे, आप कहाँ तक गए हो अपनी लाइफ में वो चेक करेंगे। सो, आपको इन सब चीज़ों की Responsibility लेनी पड़ेगी, क्योंकि जब आप Responsibility लेते हो, यही तो मैंने पहले कहा था कि जब आप Responsibility लेते हो तब आपके अंदर से ताकत आती है, तब तब आपके अंदर से ऐसा लगता है कि मैं पावरफुल हूँ और मैं कुछ भी कर सकता हूँ। सिर्फ एक Decision, एक Commitment चाहिए आपको, और आप लिटरली बता रहा हूँ कुछ भी change कर सकते हो। मुझे लगता था कि मैं इतना बड़ा लूज़र हूँ, मेरे जैसा दुनिया में कोई लूज़र नहीं है। मुझे लगता कि हाँ मैं टैलेंटेड हूँ, मैं इंटेलिजेंट हूँ, मैं कुछ करने के लिए आया हूँ दुनिया में, लेकिन ज़रूरत थी एक Commitment की, एक Decision की। और क्योंकि आप लाइफ में उस फेज़ में चले जाते हो जहाँ पे आपको लगता है कि नहीं, अब नहीं झेल सकता, अब नहीं झेल सकता भाई, अब नहीं झेल सकता मीडियोक्रिटी, अब नहीं हो सकता मेरा कुछ, अब मुझे कुछ करना ही पड़ेगा, तब वहाँ से जाकर आपकी life change होने लगती है। तब आपको लगता है कि हाँ अब कुछ करना ही होगा, नहीं तो कुछ नहीं हो सकता। आपने वो पुराने कहावत सुने ही होंगे कि खोजो तुम्हें मिलेगा, दरवाज़ा खटखटाओ दरवाज़ा खुलेगा। लेकिन हमारी प्रॉब्लम ये है कि हम लोग दरवाज़ा नहीं खटखटाना चाहते, हम लोग खोजना नहीं चाहते। हमारे अंदर खोजने का ही motivation ख़त्म हो गया है, हमारे अंदर दरवाज़ा खटखटाने का ही motivation ख़त्म हो गया है। दुनिया में जो भी करना चाहते हो उसके लिए अपार अपॉर्चुनिटी है, भतेरे अपॉर्चुनिटी है। हमें सिर्फ चाहिए उन अपॉर्चुनिटीज़ को ग्रैब करने का एक जज्बा, एक motivation चाहिए जो कि आपके अंदर से आएगा, कोई नहीं ला सकता है। So at the end power आपके हाथ में है, आप हो असली पावरफुल इंसान और आप चाहे कुछ भी कर सकते हो, लेकिन आपको ठानना पड़ेगा, आपको एक्शन लेना पड़ेगा, आपको एक Decision लेना पड़ेगा, एक Commitment लेना पड़ेगा और सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट Responsibility लेनी पड़ेगी। Thank you so much.